मध्य प्रदेश में भले ही अभी उपचुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ हो, लेकिन उपचुनाव को लेकर भाजपा और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों में सियासी उठापटक शुरू हो गई है। पूर्व सांसद प्रेमचंद गुड्डू ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष को नोटिस का जवाब भेज दिया है। जवाब में उन्होंने लिखा है कि मैं 9 फरवरी को ही भाजपा से इस्तीफा दे चुका हूँ। इसके अलावा प्रेमचंद गुड्डू ने अपने पत्र में फिर से सिंधिया और सिलावट पर आरोप लगाए हैं। वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष VD शर्मा का कहना है कि आज तक उन्हें कोई इस्तीफा नहीं मिला है। आपको बता दें कि बीजेपी ने गुड्डू को पार्टी विरोधी बयानबाजी को लेकर नोटिस जारी किया था और सात दिन में उस नोटिस के बारे में जवाब मांगा था। इसके जवाब में प्रेमचंद गुड्डू ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष को पत्र लिखा है और अपने इस्तीफे की बात कही है। तो और क्या कुछ इस खबर में छुपा है, क्या कुछ इस खबर में से निकलकर सामने आता है, हम सीधे बातचीत करेंगे। इस वक्त हमारे साथ इंदौर से प्रेमचंद गुड्डू जी सीधे जुड़ रहे हैं और चर्चा को आगे बढ़ाएँगे चैनल हेड शरद द्विवेदी जी। शरद जी,
बहुत शुक्रिया सोहेल और बहुत स्वागत करता हूँ प्रेमचंद गुड्डू जी का, जो सीनियर लीडर हैं। आ, अब मैं उनको क्या कहूँ, सीनियर कांग्रेस लीडर कहूँ या सीनियर बीजेपी लीडर कहूँ, इस्तीफा वो दे चुके हैं, इसलिए एक न्यूट्रल स्टेट में है।
शरद भाई।
प्रेमचंद गुड्डू साहब एक बड़े ही फायरब्रांड लीडर हैं आप, बहुत आक्रामक राजनीति अपने जो आपके आपके मानक हैं राजनीति में, जो चीज़ें आपको पसंद हैं आप उसके हिसाब से राजनीति करते रहें और कभी दबे और झुके नहीं, एक बहुत आक्रामकता के साथ चलते रहे। अभी मैं क्या मानूं आपको, क्या क्या कहूं, बीजेपी के सीनियर लीडर या कांग्रेस के सीनियर लीडर?
<laughs>
जी, क्या बात है।
मैं जनता का लीडर हूँ अभी और बीजेपी से अब मुझे आज सुबह ही अखबारों में पढ़ा तो अखबारों में पढ़ा तो मेरा मन हुआ VD शर्मा जी जो एबीवीपी के भी अध्यक्ष रहे हैं, मैं प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष रहा, आ, लेकिन उनको शायद जानकारी में नहीं होगा
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म जी। हम्म जी।
कि मैंने राकेश सिंह जी को वो इस्तीफा पहले ही पहुंचा दिया था फरवरी में, नौ फरवरी को।
हम्म
शायद है कि उनको बनने के बाद उनको जानकारी नहीं हो तो गलती बस इस तरीके से पहुंचा दिया।
जी।
तो मैंने भी उनको पत्र लिख दिया है, बोल दिया है कि हम पार्टी छोड़ चुके हैं, हमको कोई लेना देना नहीं।
जी।
लेकिन जिस तरीके से खबरें आ रही हैं और बोल रहे हैं नेता, मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि क्या क्या चाहते हैं।
जी।
जब मैं आपकी पार्टी में नहीं रहना चाहता हूँ, नहीं रह रहा हूँ, मैंने बोल दिया आपसे स्पष्ट, पहले इस्तीफा दे दिया, अब क्या चाहते हैं मेरे से?
हम्म हम्म जी। आ, सवाल ये भी है प्रेमचंद गुड्डू साहब की, आप क्या चाहते हैं?
नहीं, मैं तो ये चाहता हूँ कि जो प्रदेश की जनता के साथ जिनने धोखा किया, स्वास्थ्य मंत्री रहते हुए जो प्रदेश में जिम्मेदारियाँ थी जिसका निर्वहन करना था, वो निर्वहन नहीं हुआ और आज इंदौर, उज्जैन, भोपाल, खरगोन जैसे 12-13 जिले बड़ी महामारी के शिकार हो गए और बहुत डेंजर अवस्था में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसका जिम्मेदार तुलसीराम सिलावट, उनके नेता ज्योतिराव सिंधिया है। इनको सबक सिखाना है हमको। हम सांवेर के अंदर इनको सबक सिखा के रहेंगे और निश्चित तौर से एक बड़ी लंबी हार तुलसी सिलावट की यहाँ पे होगी।
प्रेमचंद गुड्डू साहब, क्या मैं मानूं कि फरवरी को जब आप कह रहे हैं कि 9 फरवरी को तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह बीजेपी के जो रहे उनको आपका इस्तीफा पहुँच गया था, तो जिस समय मध्य प्रदेश में सत्ता को लेकर एक उठापटक का दृश्य था, उसी समय आपका मानस बन चुका था कि आप बीजेपी छोड़ने जा रहे हैं और इसकी पृष्ठभूमि में सांवेर की सियासत है। सांवेर आपको बहुत प्रिय है क्योंकि आपकी भी सीट वो रही है। तो क्या उसी समय कमलनाथ जी से आप संपर्क में थे और अब हम ये बिल्कुल मान लें कि प्रेमचंद गुड्डू जी कांग्रेस में वापस लौटेंगे? क्या कुछ सीनियर लीडर से बात या उस समय हुई थी या अभी हो रही है या हो चुकी है?
नहीं, कांग्रेस पार्टी जो है मेरी मातृ संस्था है और नेताओं से सबसे मेरी बात होती रहती थी।
जी।
लगातार मुख्यमंत्री थे कमलनाथ जी, जब भी बात होती थी, बाद में भी बात होती है।
हम्म। हम्म, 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 जी। अभी आप ये नहीं बताना चाह रहे हैं खुल के कि क्या बात हुई है और क्या आपका निर्णय है। चलिए, वो मैं समझता हूँ, राजनीति की अपनी मजबूरियाँ भी हैं और अपने कंपल्शंस भी हैं और यही राजनीति का वो चेहरा है जो बहुत दबाव भी डालता है राजनेताओं के ऊपर। लेकिन ठीक है, आ, मैं अगले सवाल पर आता हूं और मेरा सवाल ये है कि आप तुलसी सिलावट जी को घेराबंदी की आप बात कर रहे हैं सांवेर से, तो ये घेराबंदी कैसे होगी? क्या प्रेमचंद गुड्डू मैदान में होंगे उनके विरुद्ध?
जो भी जैसा मौका आएगा,
हम्म। जी।
जैसा मौका आएगा, और नहीं तो जो भी आएगा हम उसको तुलसी सिलावट को हम उसमें हराने का काम करेंगे और हराएंगे।
जी। जी जी। एक चीज़ और मैं जानना चाहूँगा कि क्या वजह रहा आपकी कि बीजेपी के साथ एक समन्वय आपका नहीं बैठा, क्या कारण आप देखते हैं? क्या आपने कहा मातृ संस्था है कांग्रेस आपकी, जो कांग्रेस के प्रति आपके प्रेम को, आपके भीतर जो प्रेम है उसको बहुत रिफ्लेक्ट कर रही है आपकी ये बात, क्या आपको लगा आपने गलती की बीजेपी में जाके?
बिल्कुल, जो सिंधिया जी ने मुझे कांग्रेस में प्रताड़ित किया, अपमानित किया समय समय पे, वहाँ पे सांसद रहते हुए पूरे पाँच साल में, ये केंद्रीय मंत्री रहते हुए एक कार्यक्रम भी, एक एक भी उज्जैन के लिए कोई योजना उन्होंने नहीं दी
जी। हम्म। हम्म।
और बुरी तरीके से मुझे प्रताड़ित किया गया था।
जी।
इस वजह से मैंने कांग्रेस छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में गया था और मैं अपनी गलती मानता हूँ कि मेरे से गलती हुई कि जो क्षणिक आवेश में ये निर्णय नहीं लेना था, वो निर्णय मैंने उस टाइम पे लिया, वो मेरा निर्णय गलत था।
जी जी जी। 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 तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि जैसा प्रेम के लिए कहा जाता है कि पचास फ़ीसदी अगर हमने किसी से प्रेम किया तो पचास फ़ीसदी तो बात जम गई, यानी पचास फ़ीसदी आपका कांग्रेस में जाना तय है, आप तो राजी हैं?
नहीं, मैं तो राजी हूँ, मैं तो मातृ संस्था कांग्रेस का कार्यकर्ता तो बन के रह ही सकता हूँ, उससे तो मेरा कोई रोक नहीं सकता।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। आ, आपने काफ़ी कम शब्दों में, लेकिन आप अपनी बात, अपनी पीड़ा और अपने चैलेंजेस को भी सामने रख रहे हैं। मध्य प्रदेश की मौजूदा सियासत को आप किस तरह देखते हैं? चौबीस उपचुनाव होने हैं, बाईस वो साथी जो कभी आपके साथ रहे, हालाँकि आप बीजेपी में आ गए थे, अब वो साथी बीजेपी में आ गए हैं, आप बीजेपी से जा चुके हैं। आ, किस तरह आप इस परिवर्तन को देखते हैं और क्या कहेंगे अपने उन साथियों से जो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए?
वो तो निश्चित तौर से जो पैसों का लेन देन हुआ है, जिनके पास यहाँ से दिल्ली जाने के लिए फ्लाइट के पैसे नहीं रहते, वो चार्टर प्लेनों से उड़ रहे थे, बार बार चार्टर प्लेन जा रहे थे और आ रहे थे, आ रहे थे और जा रहे थे।
हम्म।
तो उनसे यही कहना चाहता हूँ कि जनता उनको माफ़ नहीं करेगी।
हम्म। हम्म।
आपको पाँच साल के लिए दिया दिया था जनादेश, आपने उस जनादेश को उनकी पीठ में छुरा भोगने का काम किया, मात्र दस पच्चीस पचास करोड़ रुपए के चक्कर में, और, और कांग्रेस की सरकार गिराई। और कमलनाथ जी जो एक अच्छा काम कर रहे थे, जो किसानों के लिए भी दो लाख रुपए माफ़ होने थे, एक लाख रुपए के अंदर करीब माफ़ हो चुके थे और जून के अंदर माफ़ करना था बाकी पैसे, वो उन किसानों के साथ भी धोखाधड़ी किए।
हम्म। हम्म।
और आज सिंधिया जी बोलते हैं कि ये सड़कों पे आएँगे। आज सड़कों पे क्यों नहीं आ रहे हैं? हैं कि जो हजारों लोग बाईपास है हमारा, वहाँ पे अभी भी पैदल चले जा रहे हैं, पैदल चलते जा रहे हैं, खाने को नहीं है, चप्पल नहीं है पैर में, उनके बच्चे भूखों घूम रहे हैं, अब कहाँ गए वो किसान जो हमारे आज गेहूं का वाजिब मूल्य नहीं मिल रहा है, खरीदी नहीं हो रही है, तीन तीन चार चार दिन तक लाइनों में खड़े हैं ट्रैक्टर लेके, और प्याज के पैसे, प्याज जो है किसानों का आज चार रुपये और पाँच रुपये में खरीदने को कोई तैयार नहीं है। आज क्यों नहीं कूद रहे हैं, क्यों नहीं बोल रहे हैं? आज उनके बीच में खड़े होना चाहिए। जो सड़कों पर आने की बात कर रहे थे वो अपने बंगलों में एसी कमरों में क्यों छुपे हुए हैं?
प्रेमचंद गुड्डू साहब, आपने बात की लेन देन की, आपने आरोप लगाया कि बड़ा लेन देन हुआ है, लेकिन क्या आपको लगता है कि राजनीति में अब इस तरह की नैतिकता के प्रश्न कहीं खड़े होते हैं? क्योंकि जब आप भी बीजेपी में गए थे तो आपके प्रशंसक, आपके आलोचक, वो भी दोनों ही ये बात कह रहे थे कि प्रेमचंद जी ने भी देखिए पार्टी बदल ली, जो भी उनके सामने प्रस्ताव रहा हो, जो भी चीजें रही हो, तो राजनीति में ये नैतिकता का प्रश्न क्या आप खड़ा होता है प्रेमचंद गुड्डू साहब?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल खड़ा होता है।
हम्म।
जहाँ तक रही मेरी बात तो जग जाहिर है, शरद भाई आप भी जानते हैं, और मैं उस ज़माने से प्रदेश युवा कांग्रेस का अध्यक्ष था आज से 25 साल पहले।
हम्म। जी। हम्म।
आज से जब से आज तक मेरे पर एक रुपये का कभी कोई दाग नहीं है।
हम्म। जी जी। तो आप ये आप ये मानते हैं कि आपने एक सैद्धांतिक पहल की थी, आप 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 सैद्धांतिक मुद्दों को लेकर आपने कांग्रेस छोड़ी थी।
और जो जहाँ तक नैतिकता की बात है वो तो होनी चाहिए।
जी जी।
नहीं, मैं मैंने ज्योतिराव सिंधिया ने मुझे प्रतिताड़ित किया, मुझे अपमानित किया, राहुल जी को, हाई कमांड को गलतफहमी पैदा की।
हम्म। हम्म।
जो पाँच साल का गैप चूंकि चुनाव हार गया था तो दिल्ली आना जाना कम होता था, तो ये पार्लियामेंट पे रह के इन लोगों ने हाई कमांड के मन में मेरे प्रति जमाने भर की दुर्भावनाएं वहाँ पे पैदा की और उसके साथ साथ मुझे यहाँ पे अपमानित किया।
हम्म।
इस वजह से मुझे भारतीय जनता पार्टी में जाना पड़ा था, जो मेरी गलती थी।
जी, ये आपने साफ तौर पर माना। मध्य प्रदेश में मालवा एक ऐसा रीजन है, प्रेमचंद गुड्डू साहब आप बहुत बेहतर जानते हैं, हमसे भी बेहतर जानते हैं, जहां बीजेपी और कांग्रेस के नेताओं के संबंध बड़े अच्छे होते हैं। अतीत में भी हमने देखा है, चाहे कैलाश विजयवर्गीय जी महापौर रहे हों और दिग्विजय सिंह जी चीफ मिनिस्टर रहे हों, तो आप जिस तरह से सांवेर की घेराबंदी की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा हिंट कीजिए हमको, हम भी जानते हैं राजनीति में खुलासे कहाँ करने चाहिए कहाँ नहीं करने चाहिए, लेकिन मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या बीजेपी के कुछ नेता अंदरूनी तौर पर आपके संपर्क में हैं सांवेर को लेकर?
मेरे तो सभी नेता जो आ, हमारे मालवा के हैं, कोई किसी भी पार्टी के रहे हों, चाहे वो कम्युनिस्ट पार्टी के रहे हों, समाजवादी पार्टी के रहे हों, उनसे सभी से संबंध है और मधुर संबंध है, चाहे भारतीय जनता पार्टी के हों, चाहे ताई हों, चाहे भाई हों, या गोपी नेमा हो, या भंवर सिंह शेखावत हों या लक्ष्मण सिंह जी गौड़ हों, इन सब के हम लोगों यहाँ पे इंदौर का और मालवा का सोच रहता है कि किस तरीके से विकास हो, उसके लिए हम लोग आपस में चर्चा भी करते रहते हैं, हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 बिल्कुल। जी जी।
तो ऐसा नहीं कि व्यक्तिगत संबंधों को आ, सब अपनी अपनी प्रतिबद्धता है, वो अपने अपने ये काम करेंगे, व्यक्तिगत संबंध अपनी जगह हैं।
जी, कंक्लूड कर रहा हूँ इस बातचीत को। आप किस तरह से आप देखते हैं जो 24 बाई इलेक्शन है, आपको क्या लगता है क्या प्रमुख मुद्दा होगा इन उपचुनावों का? क्योंकि बड़े दिलचस्प उपचुनाव हैं और माना यह जा रहा है कि विधानसभा चुनाव से कम ना इनकी प्रतिष्ठा है और ना ही इनसे हम कह सकते हैं कि कम कहीं इनका इंपॉर्टेंस या इनके मायने हैं। इस पर आप क्या कहेंगे?
मैं जो 24 चुनाव हो रहे हैं इसमें सब जगह जो ये बागी उम्मीदवार जो गए हैं, जिन्होंने अपने वोट बेचे हैं, वो जनता वर्सेस इनके खिलाफ होगा चुनाव।
जी।
जनता इनके खिलाफ लड़ेगी, जनता इनसे हिसाब मांगेगी कि हमने पाँच साल के लिए आपको पहुंचाया था, आप पंद्रह महीने के अंदर या दो साल के डेढ़ साल के अंदर कैसे चुनाव में आ गए, और हमने तो जिम्मेदारी ये दी, ये दी थी और इस पार्टी के लिए दी थी, और आप यहाँ पे कि, किस तरीके से आ गए और कितना पैसा लिया, इसका हिसाब किताब मांगेगी जनता।
जी। हम्म। चलिए, बहुत धन्यवाद इस बातचीत के लिए और आपकी भावी राजनीतिक यात्रा के लिए भी प्रेमचंद गुड्डू साहब बहुत शुभकामनाएँ। जो हमारा अनुमान है कि कांग्रेस में फिर जा रही है आपकी जो ये यात्रा है, बल्कि चल चुकी है। आप भी सही मौके का इंतज़ार कर रहे हैं जब आप इसका खुलासा करेंगे और मुझे लगता है वो बड़ा ही खुलासा होगा, क्योंकि उसमें सिर्फ आपकी कांग्रेस वापसी नहीं होगी, हो सकता है टिकट की उम्मीदवारी भी उससे जुड़ी हो। तो इन सारी चीज़ों के लिए आपको ढेरों शुभकामनाएं। ये थे प्रेमचंद गुड्डू साहब, जिनका साफ तौर पर कहना है कि बीजेपी में जाना उनकी गलती थी और उस गलती का सुधार उन्होंने अभी नहीं किया। उनका ये भी दावा है कि 9 फरवरी को वो ये चिट्ठी लिख चुके हैं और तब VD शर्मा साहब प्रदेश अध्यक्ष नहीं थे, उस समय राकेश सिंह जी अध्यक्ष थे और उनको वो सूचना दे दी थी उन्होंने कि मैं बीजेपी छोड़ रहा हूं। आरोप उनका ज्योतिरादित्य सिंधिया साहब पर है कि मेरी उपेक्षा की गई, उज्जैन में मुझे काफ़ी हाशिए की तरफ धकेला गया, ऐसा वो आरोप लगाते हैं। और 24 उपचुनाव के लिए वो आशान्वित है और उनका कहना है कि इस चुनाव में बीजेपी के लिए इसलिए मुश्किलें होंगी क्योंकि वायदा खिलाफी ये एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरेगा। उभरेगा कि नहीं उभरेगा, ये बाय इलेक्शंस के नतीजे बताएंगे।
शुक्रिया शरद जी। ब्रेक से पहले आपको एक खबर और बता दें, चौथे लॉकडाउन में मिली रियायतों के बाद भोपाल के इंडस्ट्रियल एरिया गोविंदपुरा में भी रौनक लौटने लगी है। ज़्यादातर फैक्ट्रियों में कामकाज की शुरुआत हो गई है। यहाँ 50 फीसदी स्टाफ के साथ तमाम नियमों का पालन करते हुए काम शुरू किया गया है। संक्रमण के खतरे को देखते हुए तमाम एहतियात भी बरती जा रही है। ऑफिस पहुंच रहे कर्मचारियों की थर्मल स्क्रीनिंग और फुल बॉडी सैनिटाइजेशन की व्यवस्था भी की गई है।
चले आ रहा है सख्त लॉकडाउन के बाद अब लॉकडाउन फोर शुरू हुआ है, जिसमें थोड़ी रियायतें हैं। इंडस्ट्रीज़ को 50 प्रतिशत स्टाफ के साथ काम करने की छूट भी दी गई है। वहीं प्राइवेट दफ्तर 30 से 33 प्रतिशत स्टाफ के साथ रोस्टर प्रणाली के तहत खोले गए हैं। वहीं जो भोपाल का गोविंदपुरा इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पर अब लोगों का जो कंपनीज है, फैक्ट्रीज है, यहाँ पर आना जाने का जो दौर है शुरू हो गया है। जब हमने कर्मचारी हैं जो वो फैक्ट्री में आए हैं उनसे बात करने की कोशिश की तो उन्होंने साफ तौर पर बताया कि जो सोशल डिस्टेंसिंग है उसका पूरा पालन हो रहा है और जो तमाम तरीके की गाइडलाइन है उनका भी पालन किया जा रहा है ताकि जो कोरोना का संक्रमण है वो किसी भी तरीके से ना फैल सके और एहतियात के साथ जो धीरे धीरे कामकाज है वो भी शुरू हो जाए। तो ये जो लॉकडाउन के चलते और कोरोना वायरस के चलते जो पूरी एहतियात हैं वो सारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं गोविंदपुरा इंडस्ट्रियल एरिया की यहाँ पर बरते जा रहे हैं ताकि जो कोरोना से लड़ाई चल रही है उसके साथ साथ कामकाज जो लंबे समय से प्रभावित था वो भी अब धीरे धीरे पटरी पर आ सके। तो आज से जो 50 परसेंट स्टाफ के साथ कामकाज था वो शुरू हो गया है। सैनिटाइज़र रखे गए हैं, सैनिटाइजेशन मशीन रखी गई हैं, जो कर्मचारी पहुंच रहे हैं उनकी स्क्रीनिंग भी की जा रही है और शासन प्रशासन की तरफ से भी जो वाहन है वो यहाँ से गुजर रहे हैं ताकि लोगों से जो अपील है वो की जा सके। एक अवेयरनेस बढ़ाने के लिए जो कैंपेन है वो शासन प्रशासन की ओर से भी चलाया जा रहा है। तो ये तस्वीर गोविंदपुरा जो इंडस्ट्रियल एरिया है जहां पर आज से जो तमाम सारी फैक्ट्रीज हैं वहां पे धीरे-धीरे कामकाज शुरू हुआ है, उसकी हम आपको बता रहे थे। कैमरामैन विजय शेचकर के साथ भोपाल से वासु चौरे की रिपोर्ट।
लॉकडाउन में छत्तीसगढ़ के हजारों ऑटो चालकों पर भी रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। करीब साठ हजार ऑटो चालकों को अब अपना घर चलाना भी मुश्किल लग रहा है। ऑटो चालकों का कहना है कि राशन पानी खत्म होने लगा है। फाइनेंस कंपनियां ईएमआई के लिए दबाव बना रही हैं। अब उन्हें घर चलाने के साथ ऑटो खिंच जाने की भी चिंता सता रही है। प्रदेश ऑटो संघ ने सरकार को चेतावनी दी है कि 48 घंटों के अंदर उनकी समस्या का समाधान नहीं होता तो वो परिवार समेत सड़कों पर उतर आएंगे।
तो लॉकडाउन के बाद से प्रदेश भर में ऑटो के पहिए थमे हुए हैं, ऑटो चल नहीं रहे। ऐसे में जो हज़ारों ऑटो प्रदेश भर में है उनका घर कैसे चल रहा है? बहुत से ऑटो चालक जो है ईएमआई पे चल रहे हैं ऑटो को, कैसा उनका घर चल रहा है, क्या दिक्कतें आ रही है, ये हम जानने की कोशिश करते हैं। लॉकडाउन के बाद से आपकी ऑटो नहीं चल पा रही, क्या मुश्किलें आ रही हैं?
मुश्किलें तो बहुत आ रही हैं। मेरा मकान किराए का है, छः हज़ार रुपये महीना किराया देता हूँ। आज दो महीना हो गया किराया नहीं दिया हूँ। प्लस घर की हालत, माली हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। मेरी लड़की कॉलेज में पढ़ती है, उनकी फ़ीस पटानी है। मेरी ऑटो जो है ईएमआई पे है, करीब साढ़े आठ हज़ार रुपये उसकी पर मंथ ईएमआई है। और फाइनेंस कंपनी वाले भी दबाव बनाए के रखे हुए हैं कि ईएमआई आप पटाइए।
अपनी क्या घर चलाने में भी दिक्कतें हो रही जब से लॉकडाउन हुआ है?
दिक्कत तो बहुत हो रही है भैया।
कैसे मैनेज कर रहे हैं फिर?
चल रहा है जैसे तैसे करके चला रहे हैं।
क्या चाहते हैं जल्दी ऑटो फिर से चले?
हाँ। थोड़े घर की हालत भी सुधर जाए हमारे। तो मुश्किल हो जाएगी हमको तो खाने के भी लाले पड़ गए हैं अभी भी ऐसे।
क्या मांग आप कर रहे हैं?
मांग तो ये अगर शासन प्रशासन अगर मदद नहीं कर पा रहा है, कम से कम हमको सोशल डिस्टेंसिंग के माध्यम से ऑटो चलाने की अनुमति दे दे, ताकि हम जो भी है तो सड़क पे सौ दो सौ रुपये अगर हम लेके भी आते हैं तो उससे हमारा घर भी चलेगा, प्लस हमारी ईएमआई भी कुछ निकलेगी, थोड़ी बहुत ईएमआई निकाल करके हम अपनी ऑटो भी बचा सकेंगे।
देखिए, बड़ी समस्या है, ऑटो के पहिए थमे हुए हैं और अब ये हालात हो गए हैं इतने दिनों बाद कि घर चलाना तक मुश्किल हो गया है लोगों को। कैसे घर चलाएं, कैसे बच्चों को खाना खिलाएं, उनकी फ़ीस पटाएं, ऑटो की ईएमआई पटाएं, ऑटो फाइनेंस के हैं ज़्यादातर ऑटो चालकों के पास, वो ऑटो जाने का डर भी उनको सताने लगा है। कैमरामैन अखिलेश के साथ अभिषेक शुक्ल, बंसल न्यूज़, रायपुर।